सभी बच्चों का स्वागत है। आज हम लोग वर्ग सप्तम का पाठ पंद्रह त्रिभुज की सर्वांगसमता पे आधारित प्रश्न पढ़ते हैं। तो पहला प्रश्नावली में है कि रिक्त स्थानों को पूर्ति कीजिए। प्रश्नावली पंद्रह दशमलव एक का पहला प्रश्न है, रिक्त स्थानों की पूर्ति कीजिए। और इसमें सर्वांगसमता क्या होती है पहले ये जानते हैं। सर्वांगसम कहने का अर्थ है बराबर। जैसे मेरा ये हाथ इस हाथ के सर्वांगसम है, क्योंकि जब इस हाथ के ऊपर हम इस हाथ को रख देंगे तो आपको पीछे का हाथ दिखाई नहीं देगा। सर्वांगसम एक जैसा होना चाहिए। ये दोनों कलम आप देख सकते हैं कि सर्वांगसम है, एक जैसा है देखने में, ठीक है। तो सर्वांगसम इस कलम, ये कलम, ये इसके सर्वांगसम है। अगर रंग अलग नहीं देखें तो, अगर रंग आप दोनों को काला समझिए तो ये दोनों सर्वांगसम है, एक जैसा है। माने एकदम चेहरा, जैसे हम लोग का अगर चेहरा देखिएगा तो चेहरा का इस तरफ और चेहरा का इस तरफ, दोनों बाईं और दाईं तरफ एक जैसा दिखता है, तो सर्वांगसम हुआ, माने बराबर एकदम एक जैसा। माने एक के ऊपर अगर एक रख दें तो पीछे वाला नहीं देखे। यानी कि जैसे हम लोग, हम्म, आप अपना चेहरा को जब देखते हैं शीशा में, तो शीशा में जो आपका चेहरा होता है और आपका जो चेहरा होता है वो एक जैसा होता है, तो वो सर्वांगसम है। तो इसी को सर्वांगसमता कहते हैं। तो यहाँ पहला है प्रश्न कि दो दो सर्वांगसम कोणों में से एक कोण का माप 50 डिग्री हो तो दूसरे कोण का माप डैश होगा। कोण कब सर्वांगसम होगा? रेखा, अगर रेखा का सर्वांगसमता लेते हैं तो उसकी लंबाई बराबर होना चाहिए। कोण का सर्वांगसमता लेते हैं तो उसका माप बराबर होना चाहिए। वृत्त सर्वांगसम अगर कह रहे हैं तो उसका त्रिज्या बराबर होनी चाहिए, ठीक है। उसी तरह से अगर मान लीजिए और कोई चीज़ कह रहे हैं सर्वांगसमता के लिए, मान लीजिए त्रिभुज सर्वांगसमता हम लोग को ये पढ़ना है, त्रिभुज सर्वांगसमता कब होगा, तो इसके लिए चार है, तो हम लोग पढ़ेंगे त्रिभुज सर्वांगसमता का नियम पढ़ेंगे। तो कब ये त्रिभुज को जब इस पे उठा के रख दे और सब कोना उसका कुछ दिखाई नहीं दे, एक दूसरे में छिप जाए, बराबर हो जाए, तो सर्वांगसम कहते हैं। तो पहला जो प्रश्न है, दो सर्वांगसम कोणों में से एक कोण का माप 50 डिग्री हो तो दूसरे कोण का माप 50 डिग्री होगा, ये होगा, ठीक है। उसके बाद कह रहा है कि त्रिभुज ए बी सी, मान लीजिए ये त्रिभुज ए बी सी है, ठीक है, बी सी की, बी सी की लंबाई, इस भुजा की लंबाई 5 सेंटीमीटर है, तो सर्वांगसम त्रिभुज L M N, L M N की संगत, संगत यानी देखिए बी सी यहाँ पर है तो एम एन इसका है, इस भुजा का भी लंबाई कितना होती है, ये 5 है तो ये भी 5 होना चाहिए, तभी सर्वांगसम होगा। अगला प्रश्न करा कि दो रेखाखंड सर्वांगसम होते हैं यदि दोनों लंब की लंबाई की हो, बराबर लंबाई यहाँ होगा, बराबर लंबाई के हो, अगर लंबाई बराबर है तभी सर्वांगसम होगा, ठीक है। तो इसका दूसरा प्रश्न देखते हैं।
तो दूसरा प्रश्न में कहता है, यदि त्रिभुज पी क्यू आर सर्वांगसम, ये चिन्ह सर्वांगसम का है, इसको याद रखिए। सर्वांगसम का चिन्ह क्या होता है? बराबर के ऊपर एस लिखा रहता है इसे। तो सर्वांगसम है किसके? एक्स वाई जेड एक्स, यानी कह रहा है कि एक त्रिभुज बना लीजिए पी क्यू आर, ठीक है, ये सर्वांगसम है इसका Y Z X, P Q R सर्वांगसम है वाई जेड एक्स हो तो एक वाई जेड एक्स के उन सभी भागों को लिखिए जो निम्न के संगत हो। मैंने ये प्रश्न है इसके संगत में इसके साथ कौन, तो यहाँ देखिए ये समझिएगा, ये जो दिया हुआ है सर्वांगसम क्या है, पी क्यू बराबर होगा वाई जेड का, क्यू आर रेखाखंड बराबर होगा जेड एक्स का, और पी आर जो होगा वो बराबर होगा वाई एक्स का। कोण पी बराबर होगा कोण वाई से, कोण क्यू कोण जेड के बराबर होगा, और कोण आर कोण एक्स के बराबर होगा। कैसे हम कर रहे हैं, तो देखिए पी क्यू आर और इधर दिया हुआ है वाई जेड एक्स, पी कोण वाई के बराबर, क्यू कोण जेड के बराबर, आर एक्स के बराबर। ये समझ गए। भुजा में आइएगा तो पी क्यू, पी क्यू भुजा वाई जेड के बराबर, ठीक है, क्यू आर, क्यू आर भुजा जो है जेड एक्स के बराबर, और एक बड़ा इस दोनों को लीजिए पी आर भुजा वाई एक्स के बराबर। देखिए वही बात बोल रहे हैं ना, ये याद रखना, ये छह चीज होता है, तीनों कोण आपस में बराबर होगा आपस में एक दूसरे के, और तीनों भुजा फिर एक दूसरे के बराबर होगा। तो अब देखिए एंगल क्यू, एंगल क्यू यानी कोण क्यू के कोण जेड के बराबर होगा, क्यू आर रेखाखंड क्यू आर जो है अभी निकाल के दिखाया, क्यू आर बराबर जेड एक्स के होगा, जेड एक्स रेखाखंड के बराबर होगा, कोण आर कोण एक्स के बराबर होगा, और रेखाखंड पी आर वाई एक्स के बराबर होगा, वाई एक्स के बराबर। तो इस तरह से हम लोग निकाल सकते हैं, ये तरीका है। कैसे हम लोग करेंगे, त्रिभुज बना लीजिए, उसका देख लीजिए किसके किसके बराबर बोल रहा है, आपका ये सवाल बन जाएगा। तो इस तरह से ये प्रश्नावली पंद्रह दशमलव एक में दो प्रश्न था, एक और दो, मैंने आपको दोनों प्रश्न बना के दिखाया, समझाया। ये समझाने का इसको समझ लीजिए अच्छी तरह से, संगत कोण किसके बराबर होगा, हर कोण एक दूसरे के, जो जैसे जिसका जिस त्रिभुज के बारे में बोल रहा है, पहला पहला कोण के साथ, दूसरा दूसरा के साथ, बीच वाला बीच वाला के साथ, अंतिम वाला अंतिम वाला के साथ। भुजा के लिए जैसे जब भुजा लिखते हैं पी क्यू आर और वाई जेड एक्स, तो देखिए ये दोनों भुजा लेते हैं, फिर ये दोनों भुजा लेंगे, ये दोनों लेते हैं तो ये दोनों लीजिए, और जब ये दोनों लेते हैं तो ये दोनों लीजिए।
ये तरीका है। पहला, दूसरा मतलब ये पी क्यू एक भुजा हुआ तो इधर वाई जेड होगा, दूसरा क्यू आर तो एक्स जेड एक्स होगा, और तीसरा पी आर लेते हैं तो वाई एक्स होगा। तो इस तरह से भुजा को हम लोग बराबर दिखाते हैं। तो आप लोग इसको समझ लीजिए अच्छी तरह से। ये अभी से लेके टेन तक आपको काम आने वाला है। बिन टेन में भी सर्वांगसमता है और उसके बाद समरूपता है, इसी पे आधारित है। इसको भूलिए नहीं और अच्छे से पढ़िए मन लगा के। सभी को एक मेरा चैनल देखने के लिए धन्यवाद।